हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरे YouTube channel Arpit Dewangan learning city में आपका बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि Yono SBI ऐप का यूज़ करके आप Check Book Request कैसे भेज सकते हैं और आप Check Book कैसे मंगवा सकते हैं आप अपने SBI ब्रांच से। ये आप कैसे कर सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से आज हम ये जानेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हमने आप, अपने फ़ोन में आपने Yono SBI ऐप इंस्टॉल कर लिया होगा, उसमें आपको अगर नहीं किया तो आप कर लीजिए। उसके बाद आप इंटरनेट बैंकिंग का जो लॉगिन पासवर्ड, अकाउंट और यूज़र आईडी है उससे आप लॉगिन कर लेंगे। आप ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे, उससे आप आगे बढ़ेंगे। उसके बाद आपने मास्टर पिन सेट कर लिया है, अब आप लॉगिन कर चुके हैं, जैसे कि मैं कर चुका हूं और YONO SBI you app use कर रहा हूं। अब Yono SBI में मैं लॉग कर लिया हूं लॉगिन। ये आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिलता है, होम पेज। इसके बाद आपको यहाँ से नीचे आना है। नीचे आपको क्विक लिंक्स देखने को मिल रहे हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इसमें आपको एक सर्विस रिक्वेस्ट का यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ये इसमें आपको क्लिक करना है सर्विस रिक्वेस्ट। सर्विस रिक्वेस्ट में नीचे आपको बहुत सारे टैब्स दिखाई दे रहे हैं। इसमें आपको एक चेक का आपको टैग देखने को मिल रहा है। चेक का टैक्स में आपको भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। स्टॉप चेक, अगर आप कोई चेक स्टॉप करना चाह रहे हैं उसके लिए है। इंक्वायरी है, request cheque book, request cheque, आप Check Book का रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो यहाँ से आप इसको क्लिक करेंगे, रिक्वेस्ट Check Book. उसके बाद यहाँ पे आपको अमाउंट अकाउंट सेलेक्ट करने बोलेगा कि आपका सेविंग अकाउंट्स या आप जो भी अकाउंट्स का कि आप Check Book चाह रहे होंगे, आपके एक से ज़्यादा अकाउंट्स हो सकते हैं, तो आप यहाँ पे अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे, सेविंग अकाउंट जो भी सेलेक्ट है आपका अकाउंट करना है यहाँ पे। उसके बाद आपको कितने पन्नों का यहाँ पर Check Book चाहिए, पच्चीस, हंड्रेड, आपको जो भी फिफ्टी, यहाँ पे ऑप्शंस आते हैं, ये उसको आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप ये I agree that my contact detail may be shared with courier, आप ये करेंगे। जो कोरियर वाला जो आपका कोरियर जो Check Book लेके आएगा उसके साथ मतलब आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर करना चाह रहे हैं नहीं चाह रहे हैं, और जो भी चार्जेस हैं उसके लिए आप जो भी आप अवेयर हैं कि नहीं है उसके लिए आपको एक रेट यहाँ पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे, आप, आप आगे प्रोसेस में यस करेंगे। उसके बाद आपका Check Book Request रजिस्टर्ड हो जाएगा आपके SBI ब्रांच में। फिर वहां से आपका प्रोसेस होने के बाद आपको Check Book आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे मिल जाएगा। तो इस तरह से आप Check Book Request YONO SBI के थ्रू कर सकते हैं। आई थिंक आपको ये वीडियो समझ और पसंद आया होगा। Thanks friends for watching video.